सिक्योरिटी गार्ड और सिक्योरिटी सुपरवाइजर, आप लोगों की ज... ए, सीधा कर लो, सामने देखो, दाएं बाएं नहीं देखना। सिक्योरिटी गार्ड और सिक्योरिटी सुपरवाइजर, आप लोगों का जब तक रिलीवर नहीं आता है, कोई भी सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइजर या एसओ अपनी ड्यूटी पोस्ट छोड़कर नहीं जाएगा। आपका रिलीवर आता है, आपको हैंडिंग टेकिंग चार्ज लेना है। जो आपकी ड्यूटी में कोई घटना या दुर्घटना घटी है तो आने वाले ड्यूटी वाले को, सिक्योरिटी गार्ड हो या सुपरवाइज़र हो, उसको बताना है कि आज मेरी ड्यूटी के अंदर ये घटना घटी है, ताकि उसको पता लगे, उसको मालूम हो जाए कि ड्यूटी के अंदर क्या घटना घटी है। इसलिए जब तक आपका रिलीवर नहीं आता है, कोई भी सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइज़र और एसओ अपनी ड्यूटी पोस्ट छोड़ छोड़कर नहीं जाएगा। इस बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए और ख्याल रखना चाहिए। अपनी ड्यूटी पूरी समाप्त होने के बाद ही वो अपना चार्ज हैंडिंग टेकिंग करेगा और अपनी ड्यूटी के दौरान कोई रिपोर्ट या कोई घटना होगी तो आने वाले संतरी को, आने वाले ड्यूटी वाले को वो बता के जाएगा। सिक्योरिटी गार्ड और सिक्योरिटी सुपरवाइज़र और सिक्योरिटी एसओ इस बात का ध्यान रखें, अपनी ड्यूटी के दौरान कोई भी व्यक्ति से मिसव्यवहार, पैर खोलो साहब, कोई भी व्यक्ति से उलझना या मिसव्यवहार या गलत शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। आप अपनी ड्यूटी के दौरान नम्रता और प्रेम से बात करना है। हर आने जाने वाले व्यक्ति पर नज़र रखना है। आप लोगों की ड्यूटी के अंदर कोई भी घटना या दुर्घटना ना घटे, आपको इसका हमेशा ख्याल रखना है। जहाँ पर भी सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइज़र का पोस्ट है, जहाँ आप लोगों की ड्यूटी है, वो ड्यूटी के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आपकी ड्यूटी क्या है, आपको यहाँ पर क्या करना है। आपको नहीं मालूम है तो सुपरवाइज़र या एसओ से बात करो, या कोई सीनियर गार्ड है जो पुराना गार्ड है जिसको ड्यूटी के बारे में जानकारी है, उससे पता करो। लेकिन वहाँ जाके मूर्ख जैसा खड़े होकर देखना या वहाँ पर खड़े रहना कोई मतलब नहीं है। आप लोग अपनी ड्यूटी का पूरा नॉलेज, पूरा ज्ञान रहना चाहिए कि मेरी ड्यूटी गेट पर है, मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना है, आपको पता होना चाहिए। इसलिए आपको जब भी ड्यूटी पॉइंट पर नहीं मालूम है तो आप सुपरवाइज़र या एसओ से कांटेक्ट करो, उनको बोलो सर यहाँ की ड्यूटी के बारे में क्या है, मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना है। आपको सुपरवाइज़र या एसओ या सिक्योरिटी गार्ड सीनियर जिसको नॉलेज है वो आपको बताएगा।
उसके मुताबिक आपको काम करना है। कोई भी सिक्योरिटी गार्ड अपनी ड्यूटी के बारे में जानकारी होना चाहिए कि मेरी ड्यूटी यहाँ पर क्या है। आपको बार बार कहता हूँ मैं, आप अपनी ड्यूटी पर जाते हो तो ड्यूटी का पेट्रोलिंग करो, मुआयना करो कि यहाँ पर कौन सा मटेरियल रखा था, कौन सा सामान था जो आज नहीं दिखाई दे रहा है। सुपरवाइज़र या एसओ को बताओ कि सर यहाँ पर एक कपड़ों का बंडल था, एक बॉक्स था, कल आज नहीं है, आज दो चार घंटे आठ घंटे में कहाँ चला गया सर, मुझे इसकी जानकारी चाहिए। आप सुपरवाइज़र और एसओ से कांटेक्ट करके अपनी ड्यूटी का पूरा रिपोर्ट, हर सिक्योरिटी गार्ड जहाँ जहाँ ड्यूटी पर रहते हैं वो एसओ को रिपोर्ट करेंगे कि श्रीमान जी मेरी ड्यूटी डे में है, नाइट का और डे का कोई रिपोर्ट नहीं है, आप खैरियत रिपोर्ट हर एक आदमी देगा। अपनी ड्यूटी का खैरियत रिपोर्ट, ओके रिपोर्ट एसओ को हमेशा देगा टेलीफोन के द्वारा कि सर मेरी ड्यूटी मेन गेट में है, मेन गेट के पास कोई रिपोर्ट नहीं है, जय हिंद सर, बात ख़त्म। लेकिन कोई भी सिक्योरिटी गार्ड अपनी ड्यूटी का खैरियत रिपोर्ट नहीं देगा। अगर कुछ चोरी या कुछ नुकसान हो गया, इसके जवाबदार आप होंगे। परेड सावधान।